हलो दोस्तों डिश न्यू चानल पर एक बार फिर स्वागत आप सभी का जैसा कि आप सामने देख सकते हैं ये सेटबोक्स का इंटरफेस है रिपल कमपनी का जो की मोडल नमबर है LR26W तो इस सेटबोक्स में हमें एक DLNA का उप्शन मिल जाता है आज हम जानेंगे कि DLNA का किस प्रकार कारिया है इस सेटबोक्स में किस प्रकार सेटिंग करेंगे और क्या ये वर्क करेगा या नहीं चलिए देख लेते हैं सबसे पहले तो आपको एक काम करना पड़ेगा DLNA चलाने के लिए आपका setup box और आप जिस phone को connect करना चाहते हैं वो दोनों के दोनों एक ही wifi से connect होने चाहिए अगर आपके पास एक extra mobile है जिसमें आप hotspot on कर देंगे चाहे net चले या ना चले आपका hotspot on रहना चाहिए दोनों को connect करने के बाद आपको remote से DLNA का option connect कर लेना है ओके करते ही इस परकार का कुछ interface नजर आएगा इसमें आपको एक application डाउनलोड करनी होगी यानि आपको अपने phone में जिसको ड्कास्ट करना है उसमें एक application इंस्टोल करनी है यहाँ पर हम आपको application का नाम भी बता दें Google Play Store में जाईए और यहाँ पर search में डाल दीजिए bubble bubleupnp तो इस परकार search करेंगे यहाँ पर search करने के बाद हमें कुछ इस परकार की यह application मिलने वाली है इस application को डाउनलोड कर लीजिए डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर remote से okay का बटन प्रेस कीजिए तो यह हमारा opening DLNA स्टार्ट हो चुका है DLNA स्टार्ट हो चुका है remote से हमने okay बटन प्रेस किया और अब mobile से इस application को open करेंगे यहाँ पर जो permission वगरा मांगता है उसे okay कर दीजिए अब इसमें हम connect करेंगे सबसे पहले उपर आपको एक option दिखाई देगा यहाँ पर cast जैसा इस पर टच कीजिए और टच करने के बाद नीचे कुछ टच करने के बाद कुछ इस परकार का इंटरफेस नजर आएगा यहाँ पर आपको दो option नजर आ रहे हैं अपना htv पर टच कर देना है यानि हमारे जो setup box है वो connect हो चुका है अब यहाँ से आप कोई भी अपनी file choose कर सकते हैं जैसे video है, music है, image है तो कोई भी आप play करके enjoy कर सकते हैं लेकिन एक चीज जैसे मैं यहाँ पर play करूँगा तो सामने यहाँ पर यह play हो चुका है तो यह music यह video यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम other music की बात करें या video की बात करें तो आप अपनी choice के यहाँ पर select कर सकते हैं जो भी आप चलाना चाहें लेकिन एक चीज का ध्यान रखिए आप जो high quality की video अगर चलाना चाहते हैं अगर आपके पास normal MP4 कोई भी वीडियो है तो उसे आप चला सकते हैं यहाँ पर play कीजिए और यहाँ इस परकार का interface आ जाएगा तो आप चला सकते हैं कोई भी अपनी मंचाही वीडियो या कोई भी image song लेकिन इसमें ध्यान रखना होगा की picture quality high नहीं होनी चाहिए अगर जैसे ही आप 4K 1080px के वीडियो चलाएंगे तो उसमें hanging problem देखने को मिल सकती है यहाँ पर मेरे phone में जितनी भी वीडियो हैं वो सारी की सारी normal हैं ज्यादा कोई high quality की नहीं है प्ले करते ही इस परकार चलने भी लगेगी आप background में देख पाएंगे लेकिन आज के time में high quality का ही camera होता है और high quality की वीडियो ही लोग देखना पसंद करते हैं हम जो use करते हैं camera phone के camera हो या कोई DSLR हो तो उसमें high resolution की video ही capture करते हैं तो इसमें ये समस्या है कि वो video हम इस परकार DLNA के मध्यम से नहीं चला पाएंगे ये एक परकार की कमी DLNA में रहती ही है बाकि अगर नॉर्मल वीडियो की बात करें तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आप enjoy कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते है कि इसी ओने वीडियो में तब तक धन्यवाद